Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और आज की एनर्जीज इस समय की क्या है आपके पर्सन की, क्या सोच रहे हैं वो आपको लेकर, क्या चल रहा है उनके माइंड में आपको लेकर, क्या एनर्जीज है। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। रिसेंटली किसी बात को लेकर झगड़ा, रिसेंटली किसी बात को लेकर आ, आ, रिश्ता तोड़ा है या फिर ब्लॉक किया है, तो यहाँ पर आपके पर्सन उसी चीज़ की तरफ बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। आपके पर्सन ने आपसे बोल दिया है कि वो आपसे मूव ऑन कर लेंगे <clears throat> और वो आपके साथ नहीं रहना चाहते हैं। ऐसी मैं एनर्जीज देख रही हूँ कि वो आपका साथ छोड़कर जा चुके हैं, ब्लॉक कर कर या फिर पूरी तरीके से आपके साथ रिश्ता तोड़कर। लेकिन मैं यहाँ पर क्या देख रही हूँ कि उल्टा ब्लॉक करने वाला इंसान जो आपको ब्लॉक कर रहा है और आपसे बोल रहा है कि मैं मूव ऑन कर लूँगा, मैं आपके साथ मैरिज नहीं कर सकता, या फिर फैमिली की वजह से या थर्ड पर्सन की वजह से बहुत ज़्यादा रूडली वो आपके साथ बिहेव किया या फिर रिश्ता ख़राब कर लिया, क्योंकि रिसेंटली सारी चीज़ें आ रही हैं कि आप दोनों के बीच में आ, किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा थर्ड पर्सन को लेकर या फैमिली को लेकर कोई झगड़ा या कुछ बात विवाद हुआ है, जिसकी वजह से बार बार उसी पर फोकस कर रहे हैं। अभी यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि मूव ऑन करने के लिए बोलने के बाद भी लेकिन आपके पर्सन बराबर कहीं ना कहीं आपके और अपने रिश्ते के बारे में अभी तक सोच रहे हैं। एंड कहीं ना कहीं उनकी जो एनर्जीज़ आ रही है उस एनर्जीज़ में यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि जो रूडली उन्होंने आपको बोला है या फिर आपसे इस समय बिल्कुल नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में चले गए, बिना कुछ बोले बिना कुछ बात करे आपको ब्लॉक कर दिया, नंबर चेंज कर लिया, तो बराबर फोकस कर रहे हैं आपकी तरफ कि उनको लग रहा है कि मैंने इस रिश्ते को तोड़कर कहीं बहुत बड़ी भूल या गलती तो नहीं की। क्योंकि रीज़न यहाँ पर क्या दिख रहा है कि जो रिलेशन आपका पास्ट का रहा है वो बहुत ही एक खूबसूरत रिलेशन रहा है। अब इतने खूबसूरत रिलेशन को कोई भी इंसान भूल नहीं सकता है, जो मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि पर्सन आपके भूल नहीं पा रहे हैं। तो प्रेजेंट सिचुएशन आपके पर्सन की आ रही है वो स्ट्रेस वाली आ रही है, जैसे कि मतलब इस समय पर उदास बैठे हैं, ब्लॉक किया है आपको, बात नहीं कर रहे हैं, आपसे दूरियां बना ली हैं, लेकिन अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं अपने रिश्ते की बहुत चिंता हो रही है, अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं अपने रिलेशन के बीच के पीछे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, क्योंकि वो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में भी आपको नहीं भूल पा रहे हैं। ब्लॉक करने के बाद उनको लग रहा है कि मैंने ये क्या किया, मैंने इस रिश्ते को क्यों तोड़ दिया, मतलब जैसे कि लग रहा है कि मन नहीं मान रहा है। तो मैरिड का रिलेशन है आपका या फिर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर या फिर लव रिलेशनशिप, ये जो पर्सन इन्होंने जो मूव ऑन किया है तो मूव ऑन करने के बाद आप हालत देखिए इनकी ऐसी सिचुएशन हो रही है जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस को बता रही है। तो यहाँ पर जो एनर्जीज बन रही है वो यहाँ पर यही कह रही है कि भाई इतना आसान नहीं है इनके लिए मूव ऑन करना, इतना आसान नहीं है इस रिलेशन को तोड़ना। तो ये पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं इस समय दोबारा इस समय अकेलापन महसूस कर रहे हैं, फीलिंग एलोन की एनर्जीज आ रही है जो कि इस चीज़ को बता रही है पूरी तरीके से अकेले हो चुके हैं, पूरी तरीके से डिस्टर्ब हो चुके हैं। इस समय इन्हें पास्ट याद आ रहा है और वो चीज़ें याद आ रही हैं जो चीज़ें इन्होंने आपके साथ रिलेशन में रखी, या फिर आप दोनों बहुत ज़्यादा करीब आए, एक दूसरे को आपने सपोर्ट किया, एक दूसरे के साथ अपने मैरिज की, या फिर आपका मैरिज जैसा रिलेशन था, आपने इस लव रिलेशनशिप के लिए फ्यूचर देखा था। तो अकेलेपन में बैठकर ये इन्हीं चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं और कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा जो रूडली आपके साथ वेप किया या फिर Thirdparty के चलते आपके साथ झगड़ा कर लिया, ऑन ऑफ सिचुएशन या स्टार्टिंग से कभी भी आपको वैल्यू नहीं दी इतनी ज़्यादा, तो अब जाके क्या हो रहा है कि वो सारी चीज़ें हील हो रही हैं। <clears throat> जब इन्होंने आपसे मूव ऑन कर लिया और कहीं ना कहीं आपके ही सामने किसी थर्ड पर्सन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, आपके ही सामने उस Thirdparty को वैल्यू किया, चाहे वो फैमिली से हो चाहे वो किसी से, किसी भी तरफ से हो, लेकिन अब इन्हें रियलाइज़ हो रही है अपनी गलती और अब ये खुद आपके पास आकर दोबारा से अपने रिलेशन के साथ एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट करना चाहते हैं। यहाँ पर यही एनर्जीज मुझे दिख रही है। So I hope so connect की होगी मेरी ये रीडिंग। पर्सनली गाइडेंस लेने के लिए आपको मेरे वीडियो पर से ही नंबर मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन से नंबर कभी नहीं देती हूँ, तो वीडियो पर ही नंबर मिल जाएगा। And take care, bye bye.